भाग 2। मित्रों, कथा बहुत ही सुंदर है, बने रहें Dev Vaani चैनल के साथ। यह खबर जाकर उन्होंने राजा को सुनाई और कहा, महाराज, राजा तो डरकर भाग गया। राजा यह खबर सुनकर खुशी से नाच उठे। शंकर एक बार फिर अपने सौभाग्य पर इतराने और इटलाने लगे। महारानी ने खबर सुनकर कहा, मैंने कहा था ना, राजवैद्य की दवा थोड़ी कठिन जरूर है, लेकिन बहुत कारगर है। अब इस बात का लोहा तो राजा भी मान गए। उन्होंने राजवैद्य को बुलवाया, उन्हें खूब सारा पुरस्कार दिया, सोने के सिक्कों की बरसात कर दी और उनके लिए एक महल भी बनवा दिया और कहा कि अब आप यहीं आकर रहिए। शंकर बड़े आराम से रहने लगे। एक निठल्ला तो काम से लग गया था, अब बाकी दो निठल्ले बचे थे। उनके साथ उनके दोनों भाई परमानंद ब्रह्मानंद भी आ गए थे। वे कुछ करते धरते नहीं थे, आराम से खाते पीते थे, सोते थे, घूमते थे। शंकर की पत्नी उन्हें रोज ताना मारती थी, भुनभुनाती थी कि यह मुस्टंडे पड़े पड़े खाते हैं, कोई काम धंधा क्यों नहीं ढूंढते हैं। अपनी भाभी की रोज रोज की चिक चिक से परमानंद ऊब गया था। अब उसने फैसला कर लिया था कि वह नौकरी जरूर ढूंढेगा और करेगा। अपनी भाभी से उसने कह दिया कि तुम चिंता मत करो, तुम्हारा मैं नहीं खाऊंगा, ऐसा नकारा मैं नहीं हूं। ऐसे लंबे लंबी बातें हाँक कर वह नौकरी की तलाश में लग गया। परमानंद रोज नौकरी ढूंढने के लिए निकल जाता था, पर उसे कोई नौकरी नहीं मिलती थी। रात को आकर वह खाता पीता सो जाता, दूसरे दिन फिर नौकरी ढूंढने निकल जाता। शंकर की पत्नी को लगता था कि यह निकम्मा बहाना बना रहा है, कोई नौकरी नहीं ढूंढने जाता है, नहीं तो क्या उसको अब तक नौकरी मिल नहीं जाती? और बताओ कब तक इसको खिलाए जाएं? यह सोच सोच कर वह उसको झिझकती रहती थी। परमानंद स्वभाव से बहुत डरपोक था, लेकिन डींगे बहुत हाँका करता था। इसी वजह से शंकर की पत्नी उस पर शक करती थी कि यह बहाना बनाता है और नौकरी वोकरी कहीं नहीं ढूंढता है। एक दिन परमानंद ने कहा, मेरे लिए खाने के लिए कुछ बना देना, मैं नौकरी ढूंढने जाऊंगा। शंकर की पत्नी ने कहा, ठीक है। और उसने उसके लिए 30 लड्डू बनाए और उन लड्डुओं में घातक जहर मिला दिया। परमानंद दूसरे दिन जब नौकरी ढूंढने के लिए जाने को तैयार हुआ तो उसने कहा, भाभी मेरा खाना तैयार है, जलपान बांध दिया?
वह कुटिलता से मुस्कुराती हुई बोली, हाँ, बांध दिया है और अब लौट कर मत आना। परमानंद ने खुश होकर कहा, भाभी, अब मैं नौकरी ढूंढ कर ही लौटूंगा, ऐसे नहीं लौटूंगा। इतना कहकर उसने अपना घोड़ा सजाया और खाने की पोटली ले ली और चल दिया। उसने पूर्व की तरफ रुख किया। चलते चलते उसे 1 घंटा हो गया। उसने अपने राज्य की सीमा लांघी और शांति नगर की सीमा में प्रवेश किया। शांति नगर में डाकुओं का बहुत बड़ा आतंक था। वहां की प्रजा उन डाकुओं से थर-थर कांपती थी। वे बड़े ही निर्दयी थे। जहां कहीं भी उनका दाव लगता था वे लूटते थे और कोई विरोध करता था तो उसको मार डालते थे। अभी तक उस राज्य के सेनापति मंत्री राजा स्वरूप सिंह और बड़े बड़े सूरमा सब जतन करके हार चुके थे। राजा ने उन डाकुओं के ऊपर एक भारी रकम के इनाम की घोषणा भी कर दी थी, लेकिन अभी तक उन डाकुओं पर कोई हाथ भी नहीं डाल सका था, ना ही कोई उनका पता लगा पाया था। वे आंधी तूफान की तरह आते, लूट मार करते और सैकड़ों मील तक फैले घने दुर्गम और विराट जंगलों में गायब हो जाते। यह 30 डाकुओं का दल था और यह दुष्ट बड़े ही दुर्दांत थे। इस प्रकार शांति नगर राज्य कहने के लिए शांति नगर था, लेकिन अशांति का अड्डा था। परमानंद ने शांति नगर राज्य के उन्हीं घने जंगलों में कदम रखा। उसका घोड़ा सरपट बढ़ता जा रहा था। अंततः उसने घना जंगल पार करके एक मैदान में प्रवेश किया। चलते चलते वह थक चुका था, इसलिए वह एक पेड़ के नीचे विश्राम करने के लिए लेट गया। लेटते ही उसे नींद आ गई। अभी वह गहरी नींद में सो ही रहा था कि पूरा मैदान घोड़ों के टापों से भर उठा। कई घुड़सवार वहां पर आए। उन्होंने देखा कि एक व्यक्ति सोया हुआ पड़ा है और घोड़ा बंधा है। उन्होंने आपस में इशारा किया। ये सभी वही दुर्दांत डाकू थे। एक डाकू उसके पास पहुंचा और उसके सिरहाने से पोटली खींच ली। आसपास और देखा, उसके पास कुछ भी नहीं था। वह पोटली लेकर अपने सरदार के पास पहुंचा और कहा, सरदार जी, उसके पास यही पोटली है और उसके पास कुछ भी नहीं है। सरदार ने कहा, लाओ देखें इस पोटली में क्या है। पहले माल झटकते हैं, इसके बाद उस आदमी का काम तमाम करेंगे। सरदार ने पोटली खोली तो उसमें लड्डू थे। वे सभी डाकू उस समय भूख से व्याकुल थे और प्यास भी लगी हुई थी, इसलिए उन्हें कुछ और सूझी ही नहीं। उन्होंने वहीं कुएं से पानी भरवाया और सभी डाकुओं ने एक एक लड्डू लिया और लड्डू खाकर पानी पी लिया। लड्डू खाते ही उनको नींद आने लगी। वे सभी लंबलेट हो गए।
उधर खूब गहरे नींद सो चुकने के बाद जब परमानंद की आंखें खुली तो उसने देखा कि उसके चारों तरफ 30 लोग सोए हुए पड़े हैं। वह आश्चर्य से भर उठा। उसने अब सबको हिलाकर देखा, मगर कोई भी नहीं हिला। अब उसने उनको पहचाना, यह तो इस राज्य के डाकू थे जिसके बारे में उसने अपने राज्य में भी बहुत चर्चाएं सुन रखी थी। उसने उन डाकुओं के कान काट लिए और एक चादर में बांध लिया। वह शांति नगर में जाकर एक सराय में ठहरा। वहां उसने आराम से खाना पीना खाया और सो गया। सवेरे उठकर वह नगर में घूमने के लिए निकला तो उसने देखा कि नगर के बीचों बीच चौक में एक बहुत बड़ी सभा लगी हुई है और वहां सभी नगरवासी जमा हो गए हैं और ऊंचा सा एक मंच बनाया गया है जहां राजा, मंत्री और सेनापति बैठे हुए हैं। मैदान में 30 डाकुओं की लाशें रखी हुई थी। सभी नगरवासी बड़े हर्ष से बता रहे थे कि मंत्री और सेनापति ने डाकुओं का सफाया कर दिया है, उन्हें मार डाला है, इसलिए आज उन्हें वीरता का पुरस्कार मिलेगा। परमानंद भी वहीं जाकर तमाशा देख रहा था। महाराज अब पुरस्कार की घोषणा करने जा रहे थे, तभी परमानंद उनके सामने पहुंचा और कहा, महाराज, इन सेनापति जी ने इन डाकुओं को मारा है, तो इनसे पूछिए इनके कान कहाँ हैं। अभी तक किसी ने उन लोगों के कान तो देखे ही नहीं थे। अब सभी लोग उन डाकुओं के कान देखने के लिए झुक पड़े। यह क्या, यह तो बड़े आश्चर्य की बात थी। उन डाकुओं के कान तो वास्तव में नहीं थे। राजा ने पूछा, बताओ सेनापति जी, इन डाकुओं के कान कहाँ हैं? अब मंत्री जी और सेनापति जी दोनों लोग बगले झांकने लगे। वो कोई जवाब नहीं दे पा रहे थे। तभी परमानंद सामने आया और कड़क कर बोला, यह जवाब देंगे? डाकुओं को मैंने मारा है और श्रेय ये ले रहे हैं। राजा ने मंत्री और सेनापति से पूछा, क्यों सेनापति जी, यह सही कह रहे हैं? सेनापति ने कोई जवाब नहीं दिया। यह क्या जवाब देंगे, कहते हुए परमानंद ने वह चादर खोल कर डाल दी जिसमें डाकुओं के कान थे और महाराज से कहा, महाराज, इन डाकुओं को मैंने मारा है और सेनापति जी इसका श्रेय अपने आप झूठा ले रहे हैं। महाराज को बहुत क्रोध आया। उन्होंने उसी समय सेनापति को अपने पद से हटा दिया। परमानंद को अपने राज्य का सेनापति बना लिया और उसी समय ससम्मान उन्हें 30 मार खां की उपाधि दे दी।
अब शांति नगर के सेनापति परमानंद बन चुके थे। उनका भी यह अनायास मौका मिला था। अब परमानंद के लिए धन और शान शौकत की कोई कमी नहीं थी, मगर अभी उनकी असली परीक्षा बाकी थी और सबसे बड़ी परीक्षा उनका इंतजार कर रही थी। परमानंद के अब अच्छे दिन आ गए थे। अब वह चैन के बंसे बजाते थे। सेनापति तो पद से हटा ही दिए गए थे, लेकिन एक काम सेनापति ने किया कि अपनी बेटी का विवाह इस सूरवीर परमानंद से कर दिया। इतना वीर और साहसी शायद इस धरती पर तो था ही नहीं। इस प्रकार उनका सौहार्द बना रहा। अच्छे दिन गुजर रहे थे, तभी मुसीबत ने दस्तक दी। यह उन दिनों की बात है जब छोटे छोटे राज्य होते थे और वे एक दूसरे राज्य पर हमला करते रहते थे। जो भी कमजोर पड़ता था वह उस पर हमला करके उसे अपने राज्य में मिला लिया करते थे और यह क्रम चलता रहता था। शांति नगर के पड़ोसी राज्य कीर्ति नगर का राजा दुर्जन सिंह था। वह शांति नगर के राजा स्वरूप सिंह को कमजोर राजा समझता था। बहुत दिनों से उसकी इस राज्य पर नियत खराब हुई थी। वह जब तक इस राज्य पर छिटपुट हमले करता रहता था, जिसे शांति नगर के राजा स्वरूप सिंह बड़ी मुश्किल से अपना बचाव कर पाते थे और हमेशा उसके आतंक में जीते थे। अब उनके हाथ में जब इतना साहसी और वीर योद्धा आ गया था जिसने पलक झपकते ही 30 डाकुओं का सफाया कर दिया, तो उनके मन में उत्साह की लहरें हिलोर लेने लगी। एक अद्भुत वीरता उछाल मारने लगी जो उन्हें बैठने नहीं देती थी। सर्वथा नवीन जोश का संचार हो गया जिसने उनके प्राणों को विकल कर दिया। झटपट उन्होंने सभा बुला डाली। अब देरी करना ठीक नहीं था। उन्होंने मंत्री से सलाह मशविरा करके उस राज्य पर हमला करने की योजना बना डाली और अपने सेनापति परमानंद से पूछा भी नहीं। अरे भाई, इसमें पूछना क्या, जब इतना बहादुर योद्धा है तो फिर डर किस बात का। अब तो कुछ भी हो सकता है। कीर्ति नगर पर हमला बोलने के लिए सेना का घेरा डाल दिया गया। सेनापति परमानंद को महाराज ने जोश में हुंकारते हुए आदेश दिया, सेनापति जी, अपनी सेना सजाओ, कीर्ति नगर पर ऐसे हमला बोलो कि दुर्जन जीवन भर याद रखे। इतना कहकर जब अपनी खुशी संभाले नहीं संभली तो राजा स्वरूप सिंह ने दुर्जन की संभावित दुर्दशा की कल्पना करके अपने विकट अट्टहास से अपने मंत्रीगणों और सभासदों को कपा डाला। परमानंद ने जब यह बात सुनी तो उसके मन में आया कि भगवान कहीं से धरती फट जाए और उसमें यह राजा समा जाए।
उसे उस पर इतना क्रोध आ रहा था कि अगर उसके भाभी के लड्डू बचे होते तो वह दो लड्डू इस राजा को भी खिला देता। लेकिन यह सब बातें वो बस सोच ही सका, कुछ कर नहीं पाया। सेनापति परमानंद युद्ध के लिए जा रहे थे। राजा ने परमानंद से कहा, सेनापति जी, अपना घोड़ा चुन लीजिए। अस्तबल में सभी घोड़े खड़े थे। परमानंद ने देखा कि सारे घोड़ों में एक घोड़ा ऐसा था जो तीन टांगों पर खड़ा था और अपनी एक टांग ऊपर किए हुए था। परमानंद ने भी घोड़ा चुना। परमानंद ने सोचा कि यह घोड़ा लंगड़ा है और यह धीरे धीरे चलेगा। जब सारी सेना आगे निकल जाएगी तो मैं पीछे रह जाऊंगा, सेना लड़ेगी और मैं बच जाऊंगा। उनके इस घोड़े के चयन को देखकर मंत्री ने सराहना की और राजा से कहा, देखिए महाराज, सेनापति जी कितने पारखी हैं। इन्होंने सबसे उच्च नस्ल के घोड़े को चुना है। असल में इस घोड़े की नस्ल ऐसी होती है कि यह अपने एक पैर को बराबर आराम देता रहता है, इसलिए देखने में लगता है कि यह तीन पैरों पर खड़ा है। एक पैर को बराबर आराम देता रहता है, इसलिए भागने में सबसे तेज घोड़ा होता है। बेचारे परमानंद को यह बात कहाँ मालूम थी, इसलिए वह इसमें धोखा खा गए और उन्होंने सबसे तेज भागने वाले घोड़े का चयन कर लिया था। महाराज ने गदगद होते हुए कहा, वही तो, सेनापति के बराबर योद्धा कोई नहीं है। सेनापति परमानंद अपने घर में युद्ध के लिए विदा लेने आए थे। उन्होंने अपनी पत्नी से कहा, घोड़े पर मुझे भली प्रकार से बांध दो। उनकी पत्नी आश्चर्य से बोली, ऐसा क्यों? परमानंद अपना पूरा साहस और शक्ति बटोरते हुए बोले, इसलिए कि मैं विकट युद्ध करूंगा तो कहीं गिर नहीं जाऊं, जान की बाजी लगाकर लड़ूं और मैदान फतेह करके लौटूं। इसलिए परमानंद की पत्नी ने उसे घोड़े से बिल्कुल जकड़ कर बांध दिया। दो तलवारें उनकी कमर में बांध दी और दो तलवारें उन्होंने अपने हाथ में ले ली और उसके बाद युद्ध के लिए रवाना हो गए। परमानंद का घोड़ा भी उनके लिए आश्चर्य से कम नहीं था। जिसे वह लंगड़ा समझते थे वह हवा से बातें कर रहा था। जैसे ही वह भागा कि परमानंद के डर के मारे सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। परमानंद अपने देवी देवताओं को मनाते हुए जोर जोर से बचाओ बचाओ चिल्लाने लगे। वह गला फाड़ कर चिल्ला रहे थे जो सैनिक समझ नहीं पा रहे थे। उस समय नगाड़े और रणभेरी बज रही थी। उनमें उनकी आवाज में यही समझ में आ रहा था कि वह जोशपूर्ण स्वर में सैनिकों के उत्साह के लिए नारे लगा रहे हैं। परमानंद घोड़े से बंधे हुए थे। दो तलवारें उनकी कमर में बंधी थी। दो तलवारें उन्होंने अपने हाथों में थाम रखी थी। जैसे ही घोड़ा भागा कि उनकी रूह कि उनके रूह फना हो गई। बाप रे बाप, इतना तेज चाल का घोड़ा। पहले तो वे हिम्मत बांधे रहे, फिर डर के मारे गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाने लगे। मित्रों, कथा में बने रहें, Dev Vaani चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, कथा को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें मित्रों।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।